Hello dosto, welcome back to my channel and today we will learn about MS Excel shortcut keys. दोस्तों आज हम लोग बात करने जा रहे हैं कि हम लोग जो एम एस एक्सेल है उसमें किस तरह से shortcut keys का यूज़ करके आप इसमें smartly work कर सकते हैं और आप अपना जो टाइम है उसको सेव कर सकते हैं। तो चले चलते हैं, हम लोग सबसे पहले एम एस एक्सेल ओपन करेंगे। एम एस एक्सेल को आप लोग आपके फोल्डर बना होगा वहाँ से ओपन कर सकते हैं या आप स्टार्ट बटन में जाके वहाँ से। लेकिन आज हम लोग shortcut keys का यूज़ कर रहे हैं तो shortcut keys के थ्रू ही हम लोग ओपन करेंगे। तो सबसे पहले आप अपने कीबोर्ड पे जा कर के विंडो, ठीक है, आपको कौन सी की प्रेस करनी है, विंडो प्लस आर. विंडो के साथ में आर वाली की प्रेस करिएगा, वहाँ पे हमें एक रन वाला डायलॉग बॉक्स दिखेगा। रन का डायलॉग बॉक्स दिखा, इसमें आपको क्या टाइप करना है, excel. आपने उस पर excel टाइप किया, देन एंटर, ठीक है। अब देखिए हमारी स्क्रीन में excel आ चुका है। इसके बाद हमने इसको मैक्सिमाइज़ कर दिया, ठीक है, फुल स्क्रीन में कर दिया। अब इसमें देखेंगे कि इसमें जो कीज़ हैं, ठीक है, कौन कौन सी हैं कि इनका यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले हमने कुछ नंबर्स लिखे मान लीजिए, ठीक है, जैसे हमने कुछ यहाँ पे नंबर्स लिख लिए। अब इनको हमें ऐड करना है, ठीक है, ऐड करना है तो ऐड तो आप हर जगह पे हर वे पे आप यूज़ करते हो ऐड करना, ठीक है। तो ऐड करने के लिए आप फार्मूला यूज़ करते हो, लेकिन आज हम फार्मूला नहीं यूज़ कर रहे, आज हम shortcut keys का यूज़ कर रहे हैं। तो जोड़ने के लिए आप कौन सी शॉर्टकट की यूज़ करेंगे, ऑल्ट प्लस इक्वल, ठीक है, ऑल्ट प्लस इक्वल आप जैसे ही प्रेस करेंगे तो देखिए इस, इस तरह से फार्मूला यूज़ हो जाएगा और आप एंटर कर देंगे तो देखिए आपका जो ऐड होगा पूरा जुड़ करके इस तरह से आ जाएगा थ्री सेवनटीन, ठीक है। ये आपकी जोड़ने की की कौन सी होगी, ऑल्ट प्लस इक्वल, ठीक है। इसके बाद आप जैसे जोड़ दिया, इसके बाद जो की मान लीजिए शीट आपकी दी हुई है, डिफ़ॉल्ट थ्री शीट्स होती हैं। फर्स्ट शीट पे मान लीजिए हमने जोड़ दिया। अब अगर आपको लेफ्ट से लेकर के राइट वाली शीट पे जाना है, ठीक है, लेफ्ट से राइट में जाना है तो आप कौन सी की प्रेस करेंगे, कंट्रोल प्लस पेज डाउन। देखिए सेकंड वाली शीट पे आ गए, फिर से कंट्रोल पेज डाउन किया, थर्ड वाली शीट पे आ गए। अब वापस आपको राइट टू लेफ्ट जाना है तो कौन सी की प्रेस करेंगे, कंट्रोल प्लस पेज अप, ठीक है, कंट्रोल प्लस पेज अप। तो ये शीट्स पे आप वर्क करने के लिए मान लीजिए शीट टू पे जाना है, थ्री पे जाना है, तो आप माउस का यूज़ ना करके आप उसमें कंट्रोल पेज डाउन के साथ आप लेफ्ट टू राइट जा सकते हैं, और अगर राइट टू लेफ्ट आना है तो कंट्रोल प्लस पेज अप के साथ आप उसको वापस आ सकते हो, ठीक है। इसके बाद मान लीजिए ये कोई रो है, उसको हाइड करनी है हमें, ठीक है, मान लीजिए रो है, इसको हमें हाइड करनी है, तो इसके लिए कौन से की प्रेस करेंगे, कंट्रोल प्लस नाइन। तो देखिए जो थ्री वाली रो थी वो आपकी हाइड हो चुकी, ठीक है, कौन सी करेंगे, कंट्रोल प्लस नाइन।
और अगर अनहाइड करनी है तो control plus shift plus nine, ठीक है। अगर हाइड करनी है तो कंट्रोल नाइन और उसको वापस लेके आना है, अनहाइड करना है तो control plus shift plus nine, ठीक है। तो इस तरह से देखिए हमारी जो रो थी वो हाइड होके अनहाइड भी हो गई, ठीक है। तो ये कीज़ हो गई आपकी कि आप किसको मतलब हाइड कर सकते हैं, किस तरह से, किस तरह से उन्हें अनहाइड कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद जैसे आप मान लीजिए पूरी पूरी इनको रो को हाइड करना है तो कंट्रोल प्लस ज़ीरो, तो देखिए पूरा जो डी वाला कॉलम था वो पूरा का पूरा आपका हाइड हो गया है। अब उसको कॉलम को जो वापस लेके आना है तो वापस से कंट्रोल शिफ्ट प्लस ज़ीरो, ठीक है, तो आप उसको वापस से अनहाइड कर देंगे, ठीक है। इसके बाद क्या करिएगा, मान लीजिए इसके बाद हम ये आपकी हाइड और अनहाइड की शॉर्टकट कीज़ हो गई। आप मान लीजिए शीट वन से शीट टू या थ्री पे जाना चाहते हो उसकी शॉर्टकट कीज़ हो गई। सबसे पहले आपका जोड़ने की शॉर्टकट की हो गई कि आप किस तरह से शॉर्टकट की का यूज़ करके उसको जोड़ सकते हैं। इसके बाद चलने चलते हैं कि मान लीजिए हमें कोई डेट चाहिए, ठीक है। अगर आज की मान लीजिए हमें डेट चाहिए कि हम करंट डेट कितनी है, तो कौन सी की प्रेस करेंगे, कंट्रोल प्लस सेमी कोलन, ठीक है। कंट्रोल के साथ में सेमी कोलन प्रेस करेंगे तो डेट आ जाएगी। और अगर control plus shift plus colon करेंगे तो जो टाइम करंट हो रहा होगा वो आएगा आपके पास, ठीक है। तो जो डेट और टाइम की शॉर्टकट की हो गई। इसके बाद चलते हैं, मान लीजिए हमने यहाँ पे कोई वर्ड लिखा, ठीक है, यहाँ पे मान लीजिए हमने कोई एक वर्ड लिख दिया, ठीक है। अगर हमने इसमें वर्ड लिखा हुआ है, वर्ड जैसे कि हमने ये लिखा, ठीक है। अब इसी वर्ड को हमें नीचे सी के सेल्स पे कॉपी करना है, तो आप कॉपी करेंगे कंट्रोल सी वी करेंगे। उसके लिए हम एक शॉर्टकट की बताते हैं आपको। अगर जो वर्ड आपने ऊपर लिखा हुआ है उसी को सेम उसी वर्ड को नीचे कॉपी करना है आपको, तो कौन सी की प्रेस करेंगे, कंट्रोल शिफ्ट इन्वर्टेड कॉमा, ठीक है। यहाँ पे क्या करेंगे, मान लीजिए आपके पास जो वर्ड लिखा हुआ है उसके लिए क्या करेंगे, ठीक है, नीचे सेल पे क्लिक किया, कंट्रोल शिफ्ट इन्वर्टेड कॉमा, ठीक है, कंट्रोल शिफ्ट इन्वर्टेड कॉमा। तो देखिए ये आपकी की जो मतलब आपने जो लिखा हुआ तो वो वापस जो डुप्लीकेट आपकी इस तरह से वापस उसी सेल में वही चीज़ आपकी लिख जाएगी, ठीक है। या आप अगर कंट्रोल डी कर दे तब भी डुप्लीकेट हो जाता है, ठीक है। तो इस तरह से आपने देखा कि कुछ फंक्शन कीज़ का यूज़ करके, कुछ shortcut keys का यूज़ करके आपने किस तरह से बहुत ही आसानी से इसको shortcut keys का यूज़ करके आप इसमें काफ़ी सारा वर्क काफ़ी कम टाइम में कर सकते हैं, ठीक है।
इसके बाद मान लीजिए अगर हमें किसी में परसेंटेज का या इसमें हमने कौन सा फार्मूला लगाया हुआ है वो हमें देखना है कि हमने जो सेल्स अगर जोड़ी हैं तो कौन सा फार्मूला लगा के जोड़ा हुआ है, तो उसको हमें शो कराना है। उसके लिए क्या करेंगे हम लोग, कंट्रोल के साथ में वन से पहले एक हाइफन की होती है उसको प्रेस करेंगे, ठीक है। कंट्रोल के साथ हाइफन की प्रेस करेंगे तो देखेंगे आपने जो फार्मूला लगाया है पूरा पूरा वो शो कर जाएगा, ठीक है। तो देखिए ये पूरा आपने कंट्रोल हाइफन करेंगे तो ये पूरा आपका फार्मूला जो है वो शो हो गया, ठीक है। तो देखा आपने कुछ ही समय में आपने ऐड करना, ठीक है, फॉर्मूले को शो कराना, हाइड और अनहाइड वाले कीज़ प्लस कॉपी पेस्ट करना, मतलब कॉपी अगर आपने लिखा हुआ उसी सेम वर्ड्स को किस तरह से नीचे पेस्ट करा सकते हो, डेट और टाइम में चेंज करना, तो आप किस तरह से कितने ही कम समय में आप उसको सीख चुके हो। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। Thank you.